आप सबका स्वागत है Rakhi ki Paathshaala चैनल में। आज का जो ये वीडियो है काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज का जो टॉपिक है हृदय, रक्त परिसंचरण तंत्र, उसमें देखेंगे और इसमें हृदय की संपूर्ण जानकारी देखेंगे कि हृदय का आकार क्या होता है, भार कितना होता है और ये कहाँ पर स्थित होता है और ये कौन-कौन से कार्य करता है, इससे संबंधित जो संपूर्ण जानकारी है इसमें देखेंगे इस टॉपिक में। और ये भी देखेंगे जो Blood circulation होता है ये कैसे होता है। तो आज का ये वीडियो बहुत ही खास है क्योंकि इसमें जो है रक्त परिसंचरण तंत्र और हृदय ये संपूर्ण जानकारी इसमें देखेंगे, क्योंकि हृदय जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट है। सभी को पता होना चाहिए कि हमारा जो हृदय है क्या कार्य करता है और ये कहाँ पर स्थित होता है और इसका आकार क्या होता है और भार कितना होता है। ये परीक्षा की दृष्टि से तो महत्वपूर्ण है ही, वैसे भी ये पता होनी चाहिए ये बातें जो है कि जो है हृदय कैसे क्या कार्य करता है। तो चलिए देखते हैं आज का ये वीडियो और रक्त परिसंचरण तंत्र, Blood circulation इसमें देखेंगे।
हृदय का जो कार्य होता है, हृदय Blood को पंप करना और लंग्स के पास भेजना, ये होता है हृदय का कार्य। और जो लंग्स के पास जब इसे भेजता है तो लंग्स का क्या काम होता है, रुधिर का शुद्धिकरण करना। तो ये हैं फोर चैम्बर होते हैं इसमें, वन ये थ्री है, वन टू थ्री फोर। तो ये वन थ्री ये जो है आर्टरिया है यानी कि अलिंद, और ये जो टू और फोर है ये है वेंट्रिकल। ये है पल्मोनरी आर्टरी और ये है पल्मोनरी वेन। धमनी जो होती है शुद्ध रक्त ले जाना हृदय से शरीर के अंग तक, इसका काम होता है सिरा का अशुद्ध रक्त लाना हृदय में शरीर के अंग से। जो पल्मोनरी धमनी है और पल्मोनरी जो सिरा है, पल्मोनरी सिरा, इसको देखना है। जो पल्मोनरी धमनी होती है ये क्या करती है, अशुद्ध रक्त ले जाना हृदय से फेफड़ों तक, और जो ये पल्मोनरी सिरा होता है ये शुद्ध रक्त लाना फेफड़ों से हृदय तक। ये जब हम Blood circulation अभी देखेंगे तो ये समझ में आ जाएगा कि ये कैसे होता है। रक्त परिसंचरण तंत्र जो है, रुधिर परिसंचरण तंत्र की खोज विलियम हार्वे ने की है। जो मनुष्य का हृदय होता है ये गुलाबी से रंग का शंकुआकार खोखला मांसल अंग होता है। इसका भार जो होता है लगभग 300 ग्राम होता है। Blood circulation होता कब है? जब हमारे ऑर्गन्स में सी ओ टू वाला Blood जो इम्प्योर Blood होता है वो जो है ज़्यादा हो जाता है, तब क्या होता है Blood circulation की प्रोसेस करवानी पड़ती है।
और जो ये Blood होता है, पहले ऑर्गन से Blood जाएगा छोटी छोटी वेंस में। वेंस Blood को लेकर जाएंगी लार्जेस्ट वेन में। लार्जेस्ट वेन को कहते हैं वेना कावा। एक होती है सुपीरियर वेना कावा और एक होती है इंफीरियर वेना कावा। ये आप देख सकते हैं सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा। तो आप सब नोट करके लिख सकते हैं, जो धमनी होती हैं उन सब में प्योर Blood होता है और बस एक ही ऐसी जो है धमनी है जिसमें इम्प्योर Blood होता है, वो कौन कौन सी है? फुसफुसी धमनी, पल्मोनरी आर्टरी, जिसे क्या कहते हैं? पल्मोनरी आर्टरी। ये पल्मोनरी आर्टरी। जब हृदय में रुधिर आता है तो इम्प्योर आता है। हृदय में कौन लेकर आता है? तो वेंस जो है वो लेकर आती हैं। Right Atrium से जो दो वेंस जुड़ी होती हैं इनको जो कहते हैं vena cava, largest vena cava. दो इसलिए होती हैं क्योंकि एक को कहते हैं सुपीरियर वेना कावा और एक को कहते हैं इंफीरियर वेना कावा। सिराएँ छोटी सिराएँ जो होती हैं, छोटी छोटी सिराएँ रुधिर को लाकर बड़ी वेना कावा में छोड़ देती हैं और वेना कावा Right Atrium से जुड़ी होती हैं। तो इम्प्योर Blood पहले दाएं अलिंद में जाता है, जो पूरा भर जाता है तो ट्राइकस्पिड जो वाल्व होता है ये, ये खुलता है, ये खुलता है तो ये आ जाता है Right Ventricle में। Right Ventricle से ये जो है सेमिलुनार वाल्व जो होता है ये होता है इसमें। और इससे क्या होता है कि जो पल्मोनरी आर्टरी होती है इससे जुड़ी होती है और इसमें क्या होता है कि इम्प्योर Blood होता है तो ये धमनी जो है ले करके जाएगी इम्प्योर Blood को लंग्स के पास। फिर क्या होता है, जो इम्प्योर Blood होता है ये Blood जो है लंग्स के पास होता है। जो फेफड़ों का क्या काम होता है, सी ओ टू और, और ओ टू इन करना होता है। तो जब ये हो गया तो ये हो गया यहाँ पे प्योर Blood. तो प्योर Blood किस में होता है? पल्मोनरी वेन में। तो अब इसे लेकर कौन जाएगा? Pulmonary vein. तो प्योर Blood लेकर कौन जाएगी? Pulmonary vein. ये लेकर जाएगी Left Atrium में। जब Left Atrium में लेके जाए तो ये पूरा भर जाएगा, तो क्या खुलेगा? Bicuspid valve. तो ये दोनों वाल्व खुलेंगे, जब ये दोनों वाल्व खुलेंगे तो Blood आ जाएगा इसमें, प्योर Blood जो है इसमें आ जाएगा Left Ventricle में। और क्या होता है कि जब ये, जब ये भर जाता है, इसमें से आके इसमें भर जाता है, जब ये दोनों ये बंद होते हैं तो इसमें से आवाज़ होती है लब। और जब ये भर जाता है और ये जब भर जाता है तो जो ये दोनों बंद होते हैं इसमें से आवाज़ आती है डब, लब डब, ये साउंड जो है आती है। फिर क्या होता है, जो इम्प्योर Blood होता है इसमें भी भरने लगता है। फिर इसमें क्या होता है कि इसमें एक जो है लार्ज जो आर्टरी है कनेक्ट होती है जिसे कहते हैं ऑर्टा। तो इसमें जो वो कनेक्ट होती है फिर जिसे कहते हैं ऑर्टा। तो ये जो है ऑर्टा, ये देखिए तो ये धमनी क्या करेगी, अपने से जो छोटी छोटी धमनियाँ होंगी उन्हें Blood देगी, वो Blood लेकर जाएंगी जहाँ से सी ओ टू वाला Blood आया था, अब वो ओ टू वाला Blood लेकर के जाएंगी। तो Blood कहाँ से आया था, ऑर्गन से। तो अब ये लेकर कहाँ जाएंगी, ऑर्गन के पास। ये छोटी छोटी जो होती हैं इसमें से दे देंगी, फिर वो जाएगा उसमें। यानी कि ये यहाँ से ये जो है पल्मोनरी आर्टरी लेकर के गई ऐसे लंग्स के पास, यहाँ पे हुआ C O two out O two in, फिर यहाँ से पल्मोनरी वेन लेकर के गई Left Atrium में, फिर ये भर गया प्योर Blood से, तो ये बाइकस्पिड वाल्व खुले तो आवाज़ क्या आई, डब, ये भर गया, इसमें ऑटा कनेक्ट थी, उसने अपनी छोटी छोटी जो धमनियाँ थी उसमें Blood दिया और वो Blood लेकर के गई प्योर वाला ऑर्गन्स के पास। तो क्वेश्चन आता है हार्ट के पास Blood कौन लेकर आता है, तो सीरा लेकर आती हैं, वेंस। लार्जेस्ट वेंस का नाम क्या है, तो वेना कावा। वेना कावा किस चैम्बर से कनेक्ट होती है, तो ये होती है Right Atrium से। ट्राइकस्पिड वाल्व कहाँ होते हैं, तो ये होते हैं Right Atrium में। सेमी लूनार जो, सेमी लूनार वाल्व होता है ये कौन से आर्टरी से कनेक्ट होता है, तो ये पल्मोनरी आर्टरी से कनेक्ट होता है। और जो पल्मोनरी आर्टरी होती है ये कौन से ऑर्गन से कनेक्ट होती है, तो ये कनेक्ट होती है लंग्स से। फेफड़े से कौन सा Blood जाता है, तो ये प्योर Blood जाता है, क्योंकि यहाँ पे ये प्योर Blood जाता है। तो आज आप सबको हृदय, धमनियाँ क्या होती हैं, सिराएं, रुधिर, फेफड़ा और ये जो है ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। शरीर का व्यस्त अंग होता है हृदय।
कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर ज़रूर करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें।
Thanks for watching.